स्टेश्ट करें सब्सक्राइब स्ट्राइब वैल्कम प्यारे बच्छों वेल्कम प्यारे चानन तुछलिए स्टार्ट करतें हैं 33 English Class 6 पोएम है वकेशन ठीके रीट दा पोएम given lines from the poem आपको poem को पुरा पढ़ना है अच्छे से पढ़ना है और जो line है उसको complete करना है जैसे यहां लिखा हुआ है I wish I were a hopper उसके बाद क्या था spending my day hopper कते ही था ना को माता है आपी spending my day they in the road in the road next क्या था spending my day in the road trying bangles crystal bangles यही है आपको उसको पूरा करना है grind bangles crystal bangles ठीक है उसके बाद है I wish I were a gardener कास में कास में garden होता digging away at the garden यहां क्या होता digging away at the garden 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 with nobody stop है ना यहां लिखते है आप with nobody stop यानि आपको कोई रोपता भी नहीं nobody to stop me from digging और कोई आपको खोदने से रोपता भी नहीं है ना नहीं है next है I wish I were a watchman कास में एक watchman होता ठीक है ना क्या करता है walking in the street all night यह होता ना walking in the street all night पूरी रात गलियों में खूंता रहता और क्या करता chasing the shadows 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 को पीछा करता chasing the chasing the shadows shadows को पीछा करता with my land लाल्टे लेके पीछा करता ठीक है land town से इस तरह से होता now let us try to complete the following sentence on our own अपने if I were a soldier अगर मैं सिपाही होता तो क्या करता हां I क्या करता होता ही जैसे हमने वहां पे लिखा hope if I were a soldier I will या I would I would safeguard यानी मैं रखवाली करता I would safeguard the country कंट्री की रखवाली करता तो इस तरह से आप sentence को पूरा कर सकते हैं next क्या है if I were a chef अगर मैं chef होता की क्या करता है I would make very delicious dishes है न मैं बहुती स्वादिष्ट dishes को बनाता हूं यही तो करते हैं पाने को बढ़िया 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 करते If I were an artist I artist होते तो क्या करते I would make मैं बनाती a very beautiful क्या बनाते बताइए पेंटिंग और क्या पेंटिंग यह तो बनाते हैं आर्टिस्ट जो काम करते हुआ यहां लिखेंगे इसे यह शेफ का है now read the stanza from the poem तो यह आपको अपने देख लिया सारा हा तो यह आप लोग ने देख लिया होगा read the stanza from the poem and list out the verbs, verbs को दोना है और space में लिखना है उचले देखते हैं when at four in the morning I come back यह है तो यहां हम लिखेंगे come back from the school I can see next क्या है see through the gate of the house the gardener digging the ground he does he does what he likes वो वो ही करता है जो उसे पसंद है does और likes with his speed he soils soils भी मिट्टी लगाना अपने खप्रों भी मिट्टी लगा रहता है soils is flow with dust nobody takes him to task तो यहां क्या होगा takes यह next start हो गया है him to task if he gets bailed in the तो यहां होगा gets ठीक है baked भी साफ में है यह gets bailed तो आपके से लिख सकते हैं in the sun and gets wet gets wet सभी work को आपको लिखना है I wish भी एक work है I were a gardener तो यह helping work का काम कर रहा है तो यह भी रिख लेना ding away at the garden with nobody stop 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 आया था क्या पहले हम नहीं आया है यह helping stop आया I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी तो किसी भी इसके अलावा अगर आपको work पता है तो कोई दो work के example जरूर देना हो हैं हमसे कोई भी दो work comment box में जरूर बताना take care बच्चों फिर मिलते हैं जल्दी वीडियो को subscribe करना चैनल को subscribe करना और वीडियो को share करना ना भूने बाइ बच्चों